इसे में बियार में राजनितिक हल चल इस वक्त तेज होती वी और सिर्फ ये राजनितिक हल चल जहाँ पर आपस में दिल जुड रहे हैं, खनिश्टिता बढ़ रही है, प्रेम संबंद हो जागर हो रहे हैं, बीजेपी और जेडियू के अंदर ही नहीं है, अप तेजस्वी आदो राबी आवाज पर पहुंचकर अपने पिताल लालू प्रिसाथ से चर्चा और मंत्रणा शुरू कर चुके हैं, हाला कि ये माना जा रहा है कि लालू प्रिसाथ जो हैं, वो अब उस कैलकुलेशन की तरफ आगे बढ़ गए हैं, जिससे इस सरकार को अपने बेटे के नित्रितों में वो चला सके हैं, और तार किशोर प्रिसाथ की तरफ से जो बड़ा बयान दिया क्या है, वो आप बताते चलें, राजनीती में दरवाजा कभी बंद नहीं होता है, अब आप समझें, जिस बयान को बार बार बीचे पी दोहरा रही थी, कि अब जो वो दरवा जेडियू की तरप से भी, जेडियू ने अगर आजडिय का साथ छोड़ दिया, तो क्या इस सिति होगी, आजडियू विधायकों के संख्या, 19, लेफ्ट विधायकों के संख्या, 16 और कुल विधायकों के संख्या, 114 पहुंच जाती है, लेकिन आखड़ा चाहिए 122 का सरक आठ बनाने और चलाने के लिए यानी की आठ विधायक कम है उस जादुई आकड़े से उस बहुमत के आकड़े से तो यह आठ विधायक निकलेंगे कहां से आएंगे और इसी वज़ों से ये माना ज़ौ रहा है कि लालुum प्रसाद एक्टिव नज़र आ रहे हैं और जेडी एक्टिव नज़र आ रही है चैनल का महतुं है जो राजनीतिक जानकारी उनके तक के पहुँँ रही है वह कोशिश कर रहे हैं आजमानी की और हमारे सेयू की रवी असनारायन लगतार हमारे साथ जुड़े हुए रवी क्या लालू प्रिसाथ की तरब से अब ये कोशिश की जा रही है कि उन लोकों को अपने साथ जोड़ लिया जाए जो आठ की संक्या को पूरा कर दें यानि विकल्प में जो अपने डंक से जो महरे चलने शुरू कर दिया है उसमें हर वो चाल शामिल है जिसमें तेजस्वी के नित्रत में सरकार बन सकती है और इसे बनाने के लिए अखर पूर कोशिश जो है वो किया जाएगा और अभी जो जानकारी मिलें उसके मुताबिक तिर्फ आकड़ों पर बात चले कि ये आकड़े जो है वो कहा से आएंगे और किन-किन लोगों को जो है वो तच करना है बिल्कुल रगी आपने अज़र बना के रखिए क्योंकि बियार की सियासत के लिए आज से आज का ये दिन सबसे बड़ा माना जा रहा है क्या जीतनगा मांची जो कह रहे आएंगे वापस